Periods, ये एक ऐसा शब्द है जिसे कई लड़कियां हेट करती हैं और कुछ नहीं। अब इस हेट का कारण पता है आपको? अब जो लड़कियां हेट करती हैं उन्हें तो पता ही होगा। इसका मेन कारण है पेन, वो भी periods pain, mood swings और भी बहुत कुछ। मैं भी उन्हीं लड़कियों में से एक हूँ जो पीरियड्स को हेट करती हैं, क्योंकि मुझे बहुत पेन होता है और ऐसा पेन कि बेड पर से उठने का मन नहीं होता। नमस्कार, मैं श्रुति मिश्रा आज फिर एक नई परेशानी के हल के साथ हाजिर हूँ। स्वागत है आप सभी का Gharelu Nuskhe में। आज मैं पीरियड्स के पेन के सॉल्यूशन को बताऊंगी। पहले ये जानते हैं कि periods pain होता क्या है। महिलाओं को पीरियड्स के दौरान दो तरह के पेन होते हैं। पहले को प्राइमरी पेन कहते हैं और दूसरे को सेकेंडरी पेन। प्राइमरी पेन, ये दर्द आम तौर पर कम उम्र की लड़कियों में होता है और पीरियड्स आने से पहले ही दर्द होना शुरू हो जाता है और दर्द ज्यादातर पेट के निचले हिस्से में होता है और थाइज में भी होता है। दूसरा, सेकेंडरी पेन, ये दर्द तब तक शुरू नहीं हो सकता जब तक किसी महिला की उम्र बीस साल ना हो जाए। ये दर्द सिर्फ पीरियड्स के महीनों तक ही सीमित नहीं है, बल्कि पूरी पीरियड साइकिल में हो सकता है। पीरियड्स हैवी और अधिक लंबे हो सकते हैं। अब आते हैं periods pain के सॉल्यूशन पे। पहला, अजवाइन। अक्सर पीरियड्स के दौरान महिलाओं को गैस्ट्रिक की प्रॉब्लम बढ़ जाती है, जिसकी वजह से भी पेट में तेज दर्द होता है। अजवाइन खाने से बेहद आराम मिलेगा। आधा चम्मच अजवाइन और आधा चम्मच नमक को मिलाकर गुनगुने पानी के साथ पीने से दर्द से तुरंत राहत मिल सकता है। इसके अलावा पीरियड्स के दिनों में अजवाइन को चुकंदर, गाजर और खीरे के साथ जूस बनाकर पीने से भी दर्द नहीं होता है। दूसरा, अदरक। पीरियड्स में दर्द के दौरान अदरक से भी तुरंत राहत पहुंचता है। एक कप पानी में अदरक के टुकड़े को बारीक काट कर उबाल लें। चाहे तो इसमें स्वाद अनुसार शक्कर भी मिलाएं। दिन में तीन बार खाने के बाद लें। तीसरा, तुलसी। तुलसी एक बेहतरीन नेचुरल पेन किलर है, जिसे पीरियड्स के दर्द में बेझिझक ले सकते हैं। इसमें मौजूद कैफीन एसिड दर्द में आराम पहुंचाता है। ऐसे में दर्द के समय तुलसी के पत्ते को चाय में मिलाकर पीने से आराम मिलता है। अधिक परेशानी हो तो आधा कप पानी में तुलसी के सात आठ पत्ते डालकर उबालकर और छानकर पी लें। चौथा, गर्म पानी की थैली। पीरियड्स के दर्द से राहत के लिए गर्म पानी की थैली से पेट और कमर को सेकें, इससे तुरंत आराम मिलेगा। पांचवा, कुछ लोग इस समय चाय और कॉफ़ी लेते हैं, लेकिन इससे आपकी परेशानी बढ़ सकती है, क्योंकि चाय और कॉफ़ी में कैफीन होता है जो गैस की प्रॉब्लम को बढ़ाता है। कुछ लोगों की पीरियड्स के दौरान पहले ही गैस बनती है। ऐसे लोगों के लिए चाय या कॉफ़ी मुश्किल और बढ़ा सकती है।
इसकी जगह पर फ्रूट्स और सब्जियों से बनी स्मूदी पिएं या वेजिटेबल सूप पीना बेहतर है। छठा, व्यायाम और योग। जब पीरियड्स के दर्द की बात आती है तो हमेशा ऐसी चीज़ें करना ज़रूरी होता है जो मांसपेशियों को आराम दें, चाहे वो स्ट्रेचिंग हो या योगासन। स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज पीरियड्स के दर्द को कम करने में मदद करती है। पेट, जांघ और पीठ के निचले हिस्से में दर्द को कम करने के लिए रेगुलर व्यायाम करें। ये मांसपेशियों को आराम देने में मदद कर सकते हैं। स्लो वर्कआउट उन महिलाओं के लिए पीरियड्स फ्लो को बेहतर बनाने में भी मदद करता है जो लाइट पीरियड फ्लो या डिलेड साइकिल से जूझती हैं। अब हमारे वीडियो के बेस्ट पार्ट पर आते हैं और दादी और नानी के नुस्खे को बताते हैं। दादी और नानी के अनुसार एक कप दूध में आधा चम्मच हल्दी डालकर हल्का गर्म करें। इसके बाद थोड़ा गुड़ लेकर उसमें आधा चम्मच सौंठ और अजवाइन मिक्स करें और गुनगुने हल्दी वाले दूध के साथ पिएं। इससे दर्द कम होगा। दिन भर गुनगुना पानी पीना चाहिए। दादी और नानी के अनुसार दूध और दूध के बने प्रोडक्ट्स का सेवन महिलाओं के लिए बहुत ज़रूरी है। जिन महिलाओं के शरीर में कैल्शियम की कमी होती है उन्हें पीरियड से रिलेटेड प्रॉब्लम अधिक होती है। ऐसे में न सिर्फ पीरियड्स बल्कि हमेशा दूध व डेयरी उत्पादन का सेवन महिलाओं के लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इनमें भरपूर मात्रा में कैल्शियम पाया जाता है। तो इन सारे नुस्खों को ध्यान में रखते हुए खुद को पीरियड्स के दर्द से बचाएं, स्वस्थ रहें, फिट रहें। और अगर आपके पास भी और नुस्खे हैं तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अपना खास ख्याल रखें और ऐसे ही घरेलू नुस्खे को जानने के लिए देखते रहिए Chetna Manch. तब तक के लिए बाय बाय।